फुल अम्ब्रेला के लिए हमने टोटल जो फैब्रिक है उसे फोर फोल्ड किया है और फोर फोल्ड करने के बाद हम इसमें लाइनिंग ड्रॉ करेंगे। ये लहंगा हम फोर से फाइव ईयर गर्ल के लिए बना रहे हैं तो इसके लिए फोर पॉइंट फाइव इंच का हमें लाइन ड्रॉ करना है। ये लाइन ड्रॉ किया है, उसकी टोटल लेंथ हमको ट्वेंटी फाइव इंच चाहिए है। इसके लिए बेल्ट की लेंथ हम वन पॉइंट फाइव इंच लेंगे, वन इंच हम स्विंग अलाउंस लेंगे नीचे के लिए प्लस अप साइड के लिए, और ट्वेंटी थ्री पॉइंट फाइव इंच हम इसकी लहंगे की लेंथ लेंगे। तो टोटल मिला के हमारा ट्वेंटी सिक्स होगा। जब बट जब हम रेडी करेंगे तो वो हमें टो, लहंगा टोटल ट्वेंटी फाइव इंच का रेडी मिलेगा। Now cut it. Belt के लिए हम इलास्टिक बेल्ट रेडी करेंगे किड्स का, जिसमें हम इलास्टिक डालेंगे अंदर। आफ्टर cutting हमें लाइनिंग के दो पीस मिले हाफ हाफ सर्कल। इसमें इसके लिए हम इसे आ, वन साइड से स्टिच करेंगे। अब हम जो मेन fabric है सेम cutting कर लेंगे 4.5 इंच का और प्लस उसकी जो लेंथ है 23.5 इंच लेकर उसे कट करेंगे। लाइनिंग को वन साइड से हम स्टिच करके इसे पैक कर देंगे। सेम मेन fabric को भी हम स्टिच कर देंगे। अब जो लाइनिंग है उसके जो बॉर्डर है कॉर्नर साइड उसको फोल्ड करके स्टिच करना है।
अब कैन कैन पट्टी ऐड करेंगे तो इसमें जो फ्रंट साइड है, जो अपना ऊपर का मेन फैब्रिक है, उसमें स्टिच करेंगे वन साइड से फ्रंट पे, ओके। लहंगे के लास्ट तक कैन कैन पट्टी को स्टिच करना है। इसके बाद लाइनिंग प्लस मेन फैब्रिक दोनों को वेस्ट साइड से अटैच कर लीजिएगा। नाउ लहंगे की जो वन साइड है उसे क्लोज़ करना है तो उसके लिए हम इसे जो मेन फैब्रिक है पहले हम उसे स्टिच करेंगे। वो स्टिच करने के बाद जो हमारा लाइनिंग है, अस्तर है, वो हम उसे स्टिच करेंगे और उसे क्लोज़ करेंगे। बेल्ट हमने टोटल थर्टी थ्री इंच का लिया है और जो लेंथ है वो हमने फोर इंच की ली है। आ, जो हमें बेल्ट चाहिए वन पॉइंट फाइव इंच मतलब डेढ़ इंच का हमको बेल्ट चाहिए। तो थ्री इंच हमारा बेल्ट में चले जाएगा प्लस वन इंच हमारा स्विंग जो रहता है उसमें साइड मार्जिन में चले जाएगा। तो इसलिए टोटल हमने फोर इंच का लिया है। We are making elastic belt तो जो हमें जो ट्वेंटी फोर इंच की कम वेस्ट है वो हमें इलास्टिक बेल्ट से मिल जाएगी।
Attach the belt with help of pin, ताकि जो बेल्ट है अपना वो मूव ना हो इधर उधर और जब अपन stitching करें तो हमें फिनिशिंग मिले। ये देखिए, ये पूरा सर्कुलर मोशन में हमने बेल्ट को स्टिच किया, पिन लगाया है। जो बेल्ट है उसको हमने मेन fabric में अंदर के साइड अपोजिट करके स्टिच कर रहे हैं और एक एक करके पिन रिमूव करना है, then उसके बाद फिर हमें स्टिच करना है। जब पूरा सर्कुलर मोशन में बेल्ट स्टिच हो जाए उसके बाद हमें जो बेल्ट है उसको टर्न करना है, जो और हमारी सिलाई है उसके ऊपर से हमें बेल्ट को टर्न करके स्टिच करना है। Let's see, ये देखिए जो बेल्ट है अब उसको टर्न किया है और टर्न करने के बाद हमें जो सिलाई है उस पर इसे स्टिच करना है। अब ऐसे फिनिशिंग के साथ हमें पूरे लहंगे को बेल्ट के साथ अटैच करना है और जो अपनी सिलाई है वो आ, सिलाई के ऊपर आएगी ताकि कि हमें लहंगा पहनते टाइम सिलाई ना दिखे बेल्ट की। और ऐसे ये लहंगा हमारा रेडी हो जाएगा। तो रेडी होने के बाद इसमें आप ट्वेंटी फोर इंच की कमर है तो उसमें थ्री इंच माइनस करके ट्वेंटी वन इंच की हमें इलास्टिक ऐड करनी हो। ये हमारा लहंगा जो कुछ इस टाइप से दिखेगा।